नमस्कार दोस्तों, बजट 2022 पेश किया जा चुका है और चूंकि ये जो बजट है वो इस वर्ष हम आज़ादी का जो पिचहत्तरवां उत्सव है वो मनाएंगे, यानी कि जो अमृत महोत्सव है वो मनाया जाएगा। तो पिचहत्तर से लेके आगे के जो 25 वर्ष है उनकी एक दीर्घकालीन योजना दिमाग में रखते हुए इस बजट को तैयार किया गया। बताया जा रहा है कि हम अब पिचहत्तर से आगे जो अमृतकाल है, शताब्दी वर्ष है, उसमें प्रवेश कर चुके हैं। तो बजट हालांकि अगर आप देखेंगे तो तीन चार घंटे, ढाई तीन घंटे का एक विस्तृत वीडियो है, वहाँ से मुख्य बातें आप निकाल नहीं पाते हैं। तो मैंने राजस्थान पत्रिका के करीब सात आठ पृष्ठ का गहन अध्ययन किया और कुछ वीडियोस देखे, बीबीसी न्यूज़ की समीक्षा देखी, उसके बाद में ये पंद्रह बीस मिनट का वीडियो तैयार किया है। तो आपके सामान्य ज्ञान और सामान्य समझ की दृष्टि से तथा कंपटीशन एग्जाम की दृष्टि से, जो कि आपके आगामी एक साल तक ये जो बजट है इसके डाटा आपके काम आएंगे, तो आ, हम इसको समझते हैं बिंदुवार। मैंने इसके हस्तलिखित नोट्स बनाए हैं, उनकी मदद से हम इसके जो प्रत्येक बिंदु है उसकी चर्चा व्याख्या करते हुए इसको देखेंगे। और इसकी जो PDF आपको मिलने वाली है, जो कि मैंने तैयार की है, वो आपको मिल जाएगी। यहाँ पर आपको जो है Yes Guru एप्लीकेशन है, उस पर प्ले स्टोर से आप Yes Guru एप्लीकेशन डाउनलोड कर लें और इसका जो PDF सेक्शन है इसका, वहीं पर आपको इसमें वो मिल जाएगी। ठीक है। और अब हम देखते हैं जो बजट है उसका पूरा जो सार समीक्षा वो, <clears throat> क्योंकि वैसे इसको थोड़ा सा समझना कठिन हो जाता है, तो आपके ये मान लो कि तीन चार घंटे जो है उसकी बचत करके 20 मिनट में इसको तैयार कर लिया है आपके लिए। तो इसमें देखिए, जैसे कि हम थोड़ा सा इतिहास की बात करें तो भारत सरकार का जो पहला बजट है वो लियाकत अली वित्त मंत्री थे, 1946 की बात है। तो अंतरिम सरकार का जो बजट है वो उन्होंने प्रस्तुत किया था। स्वतंत्र भारत का जो बजट है आज़ादी के बाद में, उस समय षणमुख चेट्टी है वो वित्त मंत्री थे और उन्होंने प्रस्तुत किया था। आज़ादी के बाद जो आम चुनाव हुए इक्यावन में और बावन में जो संसद गठित हुई, उसके बाद का जो बजट है, पहला बजट चुनाव के बाद का, वो सी डी देशमुख वित्त मंत्री थे, उन्होंने प्रस्तुत किया। अब वर्तमान में भारत की जो पहली महिला वित्त मंत्री है और इनको हाल ही में जो टाइम पत्रिका है उसके द्वारा सबसे शक्तिशाली भारतीय महिला का जो इनको सूची में शामिल किया गया है, तो निर्मला सीतारमण इन्होंने प्रस्तुत किया है।
2022 का जो बजट है उसकी मुख्य विशेषताएं हम देखते हैं। अमृतकाल का बजट है, आज़ादी के पिचहत्तरवें से सौवें वर्ष में प्रवेश करने के हिसाब से आगामी 25 वर्षों का भारत का क्या खाका होगा उसके ऊपर यहाँ पर विकास की जो दीर्घकालीन योजना है उस पर ज़्यादा फोकस किया गया है। पीएम गति शक्ति योजना, गति की शक्ति यानी आप गति कहाँ होती है, हमें कहाँ मिलती है, अर्थव्यवस्था को, देश को सड़कों के माध्यम से, परिवहन के माध्यम से, तो गति शक्ति। तो मास्टर प्लान तैयार किया जा रहा है और 25,000 किलोमीटर की लंबी सड़कें पूरे देश भर में बनेगी, 25,000 किलोमीटर की। परंतु ये कब तक बनेगी इसका कोई फिक्स नहीं रखा है, मगर आगामी वर्षों में। डिजिटल करेंसी ये एक बहुत बड़ा मुद्दा है और इस पर कानून लाने की भी बात थी, मगर अभी कोई ऐसा कानून बैन करने का नहीं लाया गया है। और आरबीआई भी, क्योंकि देखो डिजिटल करेंसी का ज़माना आ रहा है, डिजिटल करेंसी और क्रिप्टो करेंसी दोनों थोड़ी अलग अवधारणाएं हैं। डिजिटल के अंतर्गत जैसे हम डिजिटल लेन देन भी करते हैं, क्रिप्टो एक आभासी मुद्रा है जिसकी कोई फ़िलहाल उसकी जो हेड ऑफिस, कंट्रोलिंग ऑफिस नहीं है। तो आरबीआई जो है ये भी डिजिटल जो, जो क्रिप्टो करेंसी है उसकी तरह ब्लॉकचेन पर आधारित, जैसे बिटकॉइन है वगैरह वगैरह, तो उनकी तरह ही ब्लॉकचेन पर आधारित डिजिटल करेंसी जो है वो भी जारी करेगी और हो सकता है इसी साल कर दें। क्रिप्टो के ट्रांसफ़र और गिफ्ट पर 30% टैक्स लगाया जाएगा। मान लीजिए आपने कोई crypto currency, bitcoin, doge coin या किसी भी प्रकार का इथेरियम कुछ भी आपने ले रखा है, उस पर आपको जो लाभ मिला, तो लाभ मिला आपने बेचा, जो लाभ प्राप्त हुआ उस पर 30% जो टैक्स है वो लगाया जाएगा। सामान्यतः इनकम टैक्स का जो हायर स्लैब होता है। अगर आप कोई ट्रांजैक्शन करते हैं तो ट्रांजैक्शन पर एक परसेंट, ट्रांजैक्शन पर एक परसेंट कर इसमें लगाया जाएगा। तो ये क्या है कि भारत सरकार के लिए इनकम का एक नया सोर्स जो है वो तैयार हो गया है। भारत में लगभग 10 करोड़ यूजर है वो क्रिप्टो करेंसी को यूज करते हैं, किसी न किसी रूप में इन्वेस्ट कर रखा है या कुछ भी जो है जुड़े हुए हैं। आपने भी अगर कोई छोटा मोटा कुछ ले रखा है तो कमेंट करके बताएं। गेमिंग की बात करें तो वर्तमान में आपको पता है कि बहुत ज़्यादा मोबाइल पर गेमिंग जो है वो चल रहा है, बहुत सारे जो जुड़े रहते हैं युवा, तो इसमें भी अब कैरियर भी है, पैसा भी है। तो इसके प्रमोशन के लिए सरकार एक टास्क फोर्स बनाएगी और इसमें एनिमेशन, एनिमेशन के माध्यम से जो वीडियो तैयार होते हैं वो, विजुअल इफेक्ट, जो तरह तरह के इफेक्ट डाले जाते हैं जो फिल्मों में भी काम आते हैं और एनिमेशन में भी काम आते हैं, कॉमिक्स आधारित, कार्टून आधारित और गेमिंग तो इत्यादि। तो इनको वैसे ए वी जी सी बोलते हैं टेक्नोलॉजी। ए का मतलब हो गया एनिमेशन, विजुअलाइजेशन और गेमिंग, और सी मतलब कॉमिक्स वगैरह। तो इस सेक्टर को बढ़ावा देने का भी सरकार ने जो है पूरा प्रयास किया है और लगभग भारत में वर्तमान में 25 से 40 करोड़ यूज़र जो है वो गेमिंग के हैं। आप देखना यूट्यूब पर जो बड़े-बड़े चैनल है वो गेमिंग के उनके फॉलोवर हैं। रोजगार सर्जन जो है इस क्षेत्र में हो सकता है, जैसे जो गेम बनाते हैं, क्रिएट करते हैं और भी कई प्रकार से जुड़कर, तो ये रोजगार का एक नया क्षेत्र आ रहा है। समय बदलता है दोस्तों, समय समय की बात होती है। ई पासपोर्ट, जैसे आप घर बैठे पैन कार्ड बनाते हैं ई मोबाइल से आवेदन करके, वैसे ही अब आप आवेदन करके घर बैठे डिजिटल ई पासपोर्ट जिस पर एक चिप लगी रहेगी वो आपको मिल जाएगा, आपको कहीं चक्कर काटने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। विश्व में 100 से ज़्यादा देशों ने इस पासपोर्ट को वैधता दे रखी है और भारत का जो पासपोर्ट है वो सबसे ज़्यादा विश्वसनीय माना जाता है। आगे की हम बात करें इसमें <clears throat> डिजिटल यूनिवर्सिटी। अब देखिए वर्तमान जो ज़माना है वो डिजिटलीकरण का है। आप भी अभी देख रहे हैं, डिजिटल माध्यम से देख पा रहे हैं और जो समय है आने वाला वो डिजिटल का है। फोर जी से हम फाइव जी में प्रवेश कर चुके हैं, तो डिजिटल यूनिवर्सिटी भी स्थापित की जाएगी जिसमें स्किल यानी कि कौशल, री स्किल, अप स्किल, इनके लिए विश्व स्तरीय गुणवत्तापूर्ण ऑनलाइन शिक्षा दी जाएगी। घर बैठे आप क्वालिटी एजुकेशन जो है वो प्राप्त कर पाएंगे। फ़ायदा क्या होगा? फ़ायदा ये होगा कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर के विशेषज्ञों से भी, चाहे वो अमेरिका के हो, ब्रिटेन के हो, कहीं के भी हो, उनसे भी आप सीख पाएंगे, पढ़ पाएंगे। जैसे आज देखिए यूट्यूब और ऑनलाइन एजुकेशन की वजह से आप भारत के किसी भी कोने के प्रख्यात शिक्षक से भी घर बैठे शिक्षा प्राप्त करते हैं। यहाँ से अब ये और विश्व स्तर पे चीज़ें बढ़ेगी। पीएम ई विद्या योजना, प्राइम मिनिस्टर प्रधानमंत्री ई विद्या। ई विद्या का मतलब ई यानी इंटरनेट, इलेक्ट्रिक माध्यम से विद्या। तो इसमें भी क्या है, घर बैठे शिक्षा के लिए क्षेत्रीय भाषा में, लोकल भाषा में, राजस्थानी, गुजराती, पंजाबी, अलग-अलग अपनी अपनी क्षेत्रीय भाषा में, क्योंकि छोटे बच्चों को चीज़ें अपनी भाषा में पसंद आती है ज़्यादा और समझ में भी आती है मातृभाषा में, मदर टंग में। तो क्षेत्रीय भाषाओं में 200 से ज़्यादा नए टीवी चैनल, अभी क्या है, अभी लगभग 12 ही टीवी चैनल है ये जो कि एजुकेशन से जुड़े हुए। अब 200 नए टीवी चैनल खोले जाएंगे जिनमें कोरोना जैसी विकट परिस्थितियों से निपटने के लिए भी साथ ही साथ घर घर एजुकेशन पहुंचाने के लिए किया जाएगा। डिजिटल हेल्थ, हेल्थ में भी डिजिटल आ गया है और IIT Bengaluru digital health platform ecosystem तैयार करेगा जिसमें आप घर बैठे प्रख्यात डॉक्टर से सलाह ले सकेंगे और जहां अति आवश्यक होगा वहीं हॉस्पिटल जाना पड़ेगा, नहीं तो आपको अधिकांश चीज़ें डिजिटल ही मिल जाएगी। केन बेतवा प्लस पाँच और नदियों को जोड़ने की योजना जो लंबे समय से चली आ रही है, 2001-2 से इनकी बात की जा रही है, उनको भी पुनः इस वायदे को दोहराया गया है और पेयजल, सिंचाई, बिजली आदि जो फायदे हैं वो इन नदियों को जोड़ने से होंगे। डिजिटल किसान सर्विस, किसानों को भी डिजिटल किया जा रहा है, टेक्नोलॉजी से जोड़ा जा रहा है। इसमें ज़मीन के जो दस्तावेज हैं वो डिजिटल होंगे ताकि ज़मीन संबंधी विवाद कम से कम हो और पारदर्शिता बढ़े। उसके अलावा जैसे खाद है, बीज है, उर्वरक है, इनसे संबंधित जुड़ी हुई जानकारियाँ, सेवाएं, इनको भी ज़्यादा से ज़्यादा डिजिटल किया जाएगा। Special battery exchange charging centre, अब देखो दोस्तों आजकल पेट्रोल महंगा हो गया, पेट्रोल से पर्यावरण को नुकसान होता है और ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती है। भारत ने अभी कॉप 26 में अपने जो मोदी जी ने पांच पंचामृत दिए उसमें भी ये दोहराया कि 2030 तक हम जो है कार्बन उत्सर्जन को और कम करेंगे, तो टारगेट रखा है। तो उसके लिए सबसे बड़ा साधन होगा ई व्हीकल, इलेक्ट्रिक जो वाहन है, स्कूटी, स्कूटर, बाइक, गाड़ियाँ, वो सब, तो इनसे क्या होगा, कार्बन उत्सर्जन बिल्कुल नहीं होगा। तो इसके लिए डिस्चार्ज बैटरी, मान लीजिए अब आप गए और आपकी बैटरी डिस हो गई, आपके नहीं मतलब आपके वाहन की, तो अब वहाँ आप क्या करेंगे, चार्जिंग लगाएंगे, घंटा दो घंटा इंतज़ार करना पड़ेगा। फास्ट चार्जर भी आ गए, मगर और भी काम सुपर फास्ट होगा। आपने अपनी डिस बैटरी वहाँ रखी स्टेशन पे और वहाँ से फुल चार्ज बैटरी ले ली, और हो सकता है वापस कोई ऐसा सिस्टम करें वो कि वापस चेंज कर लें, तो इससे आपको वेट नहीं करना पड़ेगा। पिचहत्तर सेवेंटी फाइव डिजिटल बैंक, पिचहत्तर चुनिंदा जिलों में गांव के लोगों के लिए भी घर बैठे ऑनलाइन बैंकिंग सेवाएं, जिसमें क्या होता है कि ग्रामीण अनपढ़ किसान लोग हैं, उनके पास स्मार्टफोन नहीं है, कुछ जगह नेट नहीं है, तो भी ट्रांजैक्शन होगा, ऐसा कोई सिस्टम जो इसमें किया जाएगा। तो पिचहत्तर जिलों में पिचहत्तर ऐसे डिजिटल बैंक स्थापित किए जाएंगे।
स्पेशल मोबिलिटी जोन, मोबिलिटी मतलब गतिविधि, तो इलेक्ट-, इलेक्ट्रॉनिक जो वाहन है इनको बढ़ावा देने के लिए सरकार 2030 तक लक्ष्य रख रही है कि इनके लिए अलग जोन बनाए जाएं और 30% निजी ईवी कारें हों 2030 तक। ये सरकार का है कि जो कारें हैं वो 30% इलेक्ट्रिक का रूप ले लें पेट्रोल और डीजल के बजाय, और 70% तक जो दो पहिया और तीन पहिया वाहन है वो इलेक्ट्रिक हो जाए। तो इसके लिए भी प्रोजेक्ट रखा गया है। तो जैसा कि मैंने शुरुआत में कहा कि ये बजट 2022 ही नहीं बल्कि 2025, 30 और यहाँ तक कि आगामी 25 सालों तक का एक खाका जो है वो तैयार कर रहा है। वंदे भारत ट्रेन, ये पर्यटन ट्रेनें हैं जो कि पर्यटन क्षेत्रों को जोड़ती है, शेयर कराती है। तो अगले तीन वर्षों में 400 नई ट्रेनें जो है वो आएगी, तो इससे रोजगार भी मिलेगा और पर्यटन क्षेत्र को बढ़ावा मिलेगा, जिससे कि राजस्व की प्राप्ति होगी। अब कुछ हम लेते हैं विशेष बातें इस बजट की। इसमें हम देख सकते हैं कि किसानों के खेतों में ड्रोन से कीटनाशक छिड़काव होगा। अभी तक ड्रोन किस काम आता है आम आदमी के? शादी ब्याह में, वीडियो शूटिंग, फोटोग्राफी के लिए। अब ड्रोन से छिड़काव, आपने देखा होगा अभी तक पंप सेट पीछे वो एक लगा रहता है और किसान छिड़काव करता है। अब डिजिटल हो रहा काम, तो ड्रोन से जो कीटनाशक आदि है उनका छिड़काव होगा। रक्षा बजट को भी बढ़ाया गया है और सैंतालीस हजार करोड़ की बढ़ोतरी की गई है। एनपीएस जो नेशनल पेंशन स्कीम है, सरकारी कर्मचारियों की जो कटौती होती है वो 10% के बजाय 14% केंद्र में थी पहले से ही, अब राज्यों को भी 14% जो है ये करनी होगी, तो इससे कर्मचारियों को फायदा मिलेगा। हालांकि राज्य पर बोझ बढ़ेगा। आत्मनिर्भर भारत योजना के तहत, आत्मनिर्भर भारत योजना मेक इन इंडिया, इसके तहत 60 लाख नई नौकरियां जो है वो सर्जित होगी। कितने दिनों में होगी ऐसा कोई फिक्स नहीं है। 2027 आगामी 5 सालों में अनुमान है कि 60 लाख जो नौकरियां हैं वो सर्जित होगी, यानी लगभग साल के 10-12 लाख इन क्षेत्रों में। जैसे भी कोई कंपनी आई, निवेश किया तो वहाँ लोगों को रोजगार मिला इत्यादि। आयकर में कोई बदलाव नहीं किया गया है, वही है 2.5 लाख तक कोई इनकम टैक्स नहीं, फिर 5 लाख तक वो 5%, फिर 10 20, वो जो पहले स्लैब था वही है। 15% आमदनी सरकार को इनकम टैक्स से होती है, ये आप ध्यान रखना है। तो डाटा रखा है आपके लिए कि जो सरकार की जो कुल आय है उसमें 15% इनकम टैक्स है। वर्चुअल करेंसी, वर्चुअल करेंसी का मतलब क्रिप्टो करेंसी, वो बिटकॉइन वगैरह।
उनको अगर आप खरीदते हैं, लाभ होता है, हानि होती है, तो उसको जो आपकी जो बाकी आय है, मान लीजिए आप साल के दस लाख कमाते हैं और चार लाख आपने वर्चुअल करेंसी से कमाए, तो वो अलग उसका हिसाब रहेगा, उसका स्लैब अलग रहेगा, तीस परसेंट है इसमें सीधा। मान लीजिए आपको घाटा लग गया इसमें, तो आप उस जो दस लाख आपने अदर सोर्स से कमाए उसमें से आप ये घाटा दिखा नहीं सकते। कहने का मतलब वर्चुअल करेंसी का लाभ आने का हिसाब अलग ही रहेगा, सीधा सीधा तीस परसेंट लाभ लाभ पे और एक प्रतिशत है पर, पर ट्रांजैक्शन पर ये टैक्स रखा गया है। तो इसको अभी कोई अवैध वगैरह ऐसा कोई घोषित नहीं किया गया है, क्योंकि एक बहुत बड़ा हजारों करोड़ का ये कारोबार है। डाकघरों की बात करें तो डाकघर जो है इनको भी डिजिटल किया जाएगा और एटीएम, नेट बैंकिंग इनसे जोड़ा जाएगा, क्योंकि आज बहुत सारे ग्रामवासी लोग भी, आम लोग भी डाकघर बचत योजनाओं से जुड़े हुए हैं, तो उनको फ़ायदा मिलेगा, एटीएम होगा, वहाँ से पैसे वैसे निकाल पाएंगे। अब विशेषज्ञ क्या कह रहे हैं कि यह बजट कृषि, डिजिटल अर्थव्यवस्था और फिनटेक, फिनटेक मतलब फाइनेंस और टेक्नोलॉजी, उनको आगे बढ़ाने वाला बजट है। क्रिप्टो और निवेशकों के लिए अच्छा बजट है, ये अमिताभ कांत सीईओ नीति आयोग उनका बयान था। आगे देखते हैं, पेज नंबर तीन चल रहा है, कुल पाँच पृष्ठ में इसका पूरा सार जो है वो समेटा है। आपको ये प्रयास अच्छा लगा तो कमेंट करके बता सकते हैं, वीडियो पर आप अपनी प्रतिक्रिया लाइक के रूप में दे सकते हैं। PDF आपको इसकी Yes Guru एप पर PDF सेक्शन में मिल जाएगी और वहाँ Yes Guru एप पर विभिन्न प्रकार के कोर्सेज, उसके अलावा मॉक टेस्ट, निःशुल्क मॉक टेस्ट और first grade, second grade, REET इत्यादि के कोर्सेज भी आपको मिलेंगे। तो Yes Guru एप आप ज़रूर डाउनलोड कर लेवें। राजकोषीय घाटा, चालू वित्त वर्ष में राजकोषीय घाटा छः दशमलव नौ प्रतिशत रहेगा। आगामी वित्त वर्ष, वित्त वर्ष एक अप्रैल से प्रारंभ होता है, सभी आप जानते हैं, तो छः दशमलव चार प्रतिशत का अनुमान है। वृद्धि दर की बात करें तो नौ पॉइंट दो प्रतिशत की वृद्धि दर जो है वो दर्ज की गई है जीडीपी की। हालांकि कोरोना में माइनस में भी चली गई थी, मगर इस साल वापस अच्छा ग्रोथ कर लिया है और चीन, अमेरिका सभी को पीछे छोड़ते हुए विश्व की सबसे तेज़ी से बढ़ती हुई अर्थव्यवस्था जो है ये है और आगामी कुछ सालों तक ये रुझान स्थिर रूप से रहेगा। बजट 2022-23 जो भी आज जारी हुआ उसकी बात करें तो उनचालीस पॉइंट पैंतालीस लाख करोड़ का ये बजट जो है कुल रखा गया है, उनचालीस लाख करोड़। आप मोटे तौर पे 40 लाख करोड़ याद रख सकते हैं इसकी कुल राशि। बजट का मतलब राष्ट्र को संपन्न बनाना है, यानी इस बजट का उद्देश्य। तो ये कथन है राजीव कुमार जो कि उपाध्यक्ष है नीति आयोग के। तो ये दो फैक्ट आप ऐसे भी याद रख सकते हैं, नीति आयोग के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष। 25 सांसद देने वाला राजस्थान बजट से निराश है, ये कथन कहा है श्रीमान अशोक गहलोत, मुख्यमंत्री राजस्थान सरकार। अब हम देखते हैं कि बजट, बजट से राजस्थान को क्या मिला। राज्यों को बिना ब्याज के एक लाख करोड़ की मदद दी जाएगी। ये राजस्थान के लिए नहीं है, एक लाख करोड़ पूरे भारत के राज्यों के लिए है, कुछ चुनिंदा भी हो सकते हैं। तो एक लाख करोड़ की मदद मिलेगी बिना ब्याज के, तो निश्चित रूप से राजस्थान को भी इसमें हिस्सा मिलने वाला है। हैंडीक्राफ्ट और पर्यटन उद्योग को कुछ राहत के संकेत है। जयपुर में जेम एंड ज्वेलरी, यानी जो ज्वेलरी का और जो कीमती पत्थर, उनका व्यापार, उनका निर्यात बहुत विश्व प्रसिद्ध है। तो इस पर कस्टम ड्यूटी में कमी की है, जिससे कि निर्यात बढ़ेगा और जयपुर शहर को विशेष लाभ मिलेगा। सौर ऊर्जा की बात करें तो राजस्थान तो इसमें नवाचार में प्रथम स्थान पर है ही। तो उन्नीस हज़ार पाँच सौ करोड़, ये सारी राशि आपको याद नहीं रखनी, आप केवल समझ लें। तो इतने कुल आवंटित किए गए हैं, तो निश्चित रूप से राजस्थान को भी कुछ हिस्सा मिलेगा। एनपीएस में अभी मैंने जिक्र किया था, 10% का 14% वो अंशदान बढ़ाया है, इससे राज्य सरकार पर भार बढ़ेगा। क्योंकि राजस्थान में इतने दिन दस ही प्रतिशत था, सरकार जो अंशदान करती है वो अब 14% करेगी तो 4% का अतिरिक्त भार वो बढ़ेगा। बजट में 80 लाख मकान बनाने की बात कही गई है और उसके लिए अड़तालीस हजार करोड़ का प्रावधान है, तो उसमें भी राजस्थान को कुछ लाभ मिलेगा और जो बेघर लोग हैं उनके लिए मकान बनेंगे। पीएम गति शक्ति योजना, जो कि मैंने पहले बात की, पच्चीस हज़ार किलोमीटर की जो सड़कें बनेगी, तो राजस्थान के भी कुछ हिस्से में आएगा, कुछ एनएच बनेंगे नए, और संभावना है कि लाल सोट दौसा से लेके बाड़मेर में पचपदरा तक नया एनएच जो है बनने की संभावना है। आगे बात करें, राजस्थान की उम्मीदें जो पूरी नहीं हुई, कुछ मांगे थी जो कि सांसदों ने भी उठाई थी, दर्ज की थी, मगर पूरी नहीं हुई क्योंकि सभी राज्यों की मांगे हैं, विस्तृत चीज़ें हैं। तो मरुस्थल के कारण, पानी की कमी के कारण राजस्थान मांग कर रहा है कि उसको विशेष राज्य का दर्जा दिया जाए, मगर इस बजट में अभी इस पर कोई ध्यान नहीं दिया गया।
राजस्थान सरकार चाहती है कि जो अंशदान है वो फिलहाल क्या है, साठ चालीस का है, तो साठ प्रतिशत केंद्र सरकार, चालीस प्रतिशत राज्य सरकार मिलकर योजनाएं जो चलाते हैं बहुत सारी। तो राजस्थान सरकार चाह रहा था कि केंद्र या तो अस्सी कर दें या नब्बे कर दें, नब्बे दस, मगर इसको भी कोई ध्यान नहीं दिया गया। पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना जो थी उसको राष्ट्रीय नहर परियोजना का दर्जा के लिए भी मांग उठाई गई थी, संबंधित सांसदों ने इस मुद्दे को उठाया, मगर इस पर भी कोई ध्यान नहीं दिया गया। रतलाम बांसवाड़ा रेल लाइन को मंजूरी की बात कही गई, मगर उस पर भी ध्यान नहीं दिया गया है। <clears throat> टोंक करौली इत्यादि जिला मुख्यालय है, इनको रेल से जोड़ने की बात कही गई। राजस्व घाटा अनुदान दुगुना किया जाए, जो अनुदान है ना चार हज़ार से नौ हज़ार करोड़, इस पर भी ध्यान नहीं दिया गया। सोने चांदी पर आयात शुल्क चार प्रतिशत हो, तो इस प्रकार से ये जो मांगे थी वो नहीं मानी गई। अब थोड़ी और चीज़ें देखते हैं। बजट और शिक्षा क्षेत्र, चालीस हजार करोड़ उच्च शिक्षा के लिए, दो हजार करोड़ एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय जो कि सामान्यतः जनजातीय क्षेत्रों में संचालित होते हैं, उनचालीस हजार करोड़ राष्ट्रीय शिक्षा मिशन इसके लिए। तो इस प्रकार से लगभग एक लाख करोड़ रुपए, जो उनचालीस लाख करोड़ का कुल था, उसमें से शिक्षा के लिए शिक्षा मंत्रालय को दिए गए हैं। अब डिजिटल सब कुछ, डिजिटल विश्वविद्यालय, डिजिटल कंटेंट सामग्री, टास्क फोर्स गेमिंग वगैरह के लिए एवीजीसी हमने बात की थी, एनिमेशन वगैरह, उत्कृष्टता केंद्र सेलेक्ट होंगे, 200 करोड़ रुपए प्रत्येक को मिलेंगे। पीएम ई विद्या योजना, प्रधानमंत्री ई विद्या हमने बात की थी, कक्षा एक से बारह हेतु बारह के स्थान पर अब 200 टीवी चैनल होंगे और क्षेत्रीय भाषाओं में होंगे। तो पहले तो बारह चैनल थे, अब 200 होंगे। और नारा रहेगा, टारगेट रहेगा वन क्लास वन टीवी, यानी एक क्लास के लिए एक जो है वो चैनल। डिजिटल उपकरण पहुंच से दूर। अब थोड़ी सी कमियों की बात करें तो के वी कोठारी शिक्षाविद है, ये कह रहे हैं कि बहुत अच्छी बात है, पूरा फोकस है डिजिटल पे, मगर आज भी सच्चाई ये है कि बत्तीस प्रतिशत परिवार अभी भी वंचित है डिजिटल पहुंच से, और कितने ही लगभग 10 प्रतिशत जो विद्यार्थी उनके पास इंटरनेट नहीं है, और जो उपयोग कर रहे हैं उसमें भी 25 परसेंट क्या करते हैं, पढ़ते नहीं है, गैर शिक्षा में उपयोग कर रहे हैं, शिक्षा में नहीं कर रहे हैं। तो ये इनका कथन है। अब हम बात करें रोजगार वर्सेज बजट की, तो सोलह हज़ार करोड़ का प्रावधान श्रम और रोजगार मंत्रालय हेतु, इसमें तीन हज़ार करोड़ कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय के लिए, स्किल, री स्किल, अप स्किल आदि ऑनलाइन प्रशिक्षण, आत्मनिर्भर भारत मेक इन इंडिया के तहत 2027 तक 60 लाख नई नौकरियां, जिसकी बात हम पहले कर चुके हैं। ऑनलाइन ट्रेनिंग से युवाओं को कौशल विकास, ड्रोन एज सर्विस के लिए स्टार्टअप को बढ़ावा, यानी आने वाले टाइम में आपको आसमान में बहुत सारे ड्रोन उड़ते हुए दिखेंगे। ऐसा कहा जा रहा है कि अमेजन आदि जो वेबसाइट है वो आपके घरों में सामान की डिलीवरी भी ड्रोन से करेगी। अभी हमने पहले पढ़ा कि सिंचाई, वो जो छिड़काव है कीटनाशक का ड्रोन से होगा, तो आसमान में बहुत सारे ड्रोन की सर्विसेज, तो जैसे ओला उबर है तो वैसे हो सकता है ड्रोन एज सर्विस के लिए भी आपको नए ऐप प्लेटफॉर्म देखने को मिले स्टार्टअप। विज्ञान और गणित के लिए साढ़े सात सौ वर्चुअल प्रयोगशाला ऐप होगा, प्रयोग करके दिखाएंगे, धुआं निकल रहा है, केमिकल मिला रहे हैं, आप घर बैठे देखेंगे। स्टार्टअप्स, स्टार्टअप कोई नया बिजनेस आप कर रहे हैं तो 31 मार्च 2023, पहले 22 था अब 23 कर दिया, एक साल और बढ़ा दिया। आप पंजीकृत कर लेते हैं तो टैक्स फ्री, कोई टैक्स आपको नहीं लगेगा। शायद ये तीन साल तक का प्रावधान होता है। सभी योजनाएं भविष्य की है, अब वर्तमान में क्या मिला? अब ऐसा कार्टून भी आया कि वर्तमान में तो कुछ नहीं है, ये तो भविष्य में ये होगा वो होगा, तो फिर उसमें लिखा हुआ था कि वर्तमान में फिर पकौड़े तले जाएं, तो ये एक जोक की दृष्टि से था। उद्योग और बजट की बात करें तो M S M E, micro small और मीडियम एंटरप्राइजेज, छोटे और मध्यम उद्योग जो कि कोरोना से सबसे ज़्यादा प्रभावित हुए, इनके विकास पर फोकस किया गया है। जीडीपी में 30 प्रतिशत योगदान एमएसएमई का है। इलेक्ट्रिक व्हीकल को बढ़ावा देने से पर्यावरण का संरक्षण होगा और बैटरी स्वाइपिंग, जो कि मैंने पहले चर्चा की थी, आप बैटरी एक्सचेंज कर पाएंगे, डिस दो और चार्जेस लो, तो वो, और नेशनल स्किल क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क पर फोकस किया जाएगा। PPP mode, public private partnership के साथ किसानों को डिजिटल हाईटेक करने की योजना जो है इसमें रखी गई है।
EODB, ease of doing business, यानी बिजनेस जो है वो कैसे सरल हो, कोई झंझट नहीं हो, कोई लाइसेंसिंग वगैरह की प्रक्रिया ना हो और इजीली कोई भी बिजनेस स्टार्ट कर सके, तो वो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस है और ईज ऑफ लिविंग है। इसका पार्ट टू यानी कि 2.0 जो उसका चरण शुरू होगा। Emergency credit line guarantee scheme, तो इमरजेंसी में जो ऋण देने की, तो एमएसएमई को बूस्ट करेगी। प्राकृतिक रसायन मुक्त ऑर्गेनिक खेती को बढ़ावा देने के लिए अब काम किया जा रहा है, क्योंकि हरित क्रांति आ गई, अब उससे जो केमिकल और जो नुकसान हुआ है मृदा का, पर्यावरण का, और जो कीटनाशकों का अत्यधिक उपयोग हो रहा है, अब उसको हटाकर अब हरित कृषि की ओर ध्यान दिया जा रहा है। तो इसके लिए पाँच किलोमीटर के क्षेत्र में गंगा नदी के किनारे जो ऑर्गेनिक खेती है उसका पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया जाएगा। अब हम इस बजट की सारांश की बात करें तो बजट 2022 स्थिर कर प्रणाली की कोई स्लैब में चेंज नहीं किया गया, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस और एमएसएमई पर ध्यान दिया गया है, मेक इन इंडिया, आत्मनिर्भर भारत, 60 लाख रोजगार, कोरोना के उपरांत इकोनॉमी को रीस्टार्ट करने के लिए जो कैपिटल एक्सपेंडिचर यानी जो पूंजीगत व्यय है उस पर आधारित ये बजट है। तो इस प्रकार से दोस्तों ये सार जो है इसका निकालने का प्रयास किया और उम्मीद है कि आपको सारी बातें समझ में आ गई होगी। एकदम सरल और आसान तरीके से Yes Guru एप से आप इसकी PDF डाउनलोड कर लेवें, इसको नोट कर लेवें, पूरे साल आपके काम आएगा। कंपटीशन एग्जाम में भी कुछ क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और आपके अच्छे से समझ विकसित हुई होगी। धन्यवाद।